ओवरी का कैंसर भारती महलाओं में होने वाला तीसरा प्रमुक कैंसर है पहला प्रमुक कैंसर ब्रेस्ट कैंसर और उसके बाद गर्भासर ग्रीवा का कैंसर यानि कि सर्विस का कैंसर आता है ओवरी के कैंसर से होने वाली ब्रेस्ट और सर्विस के तुलना में काफी अधिक है क्योंकि लगबग दो तियाई महलाओं को इस कैंसर के बारे में ही नहीं पता और इनके सिंटम्स के बारे में उनको बिल्कुल भी जानकरी नहीं होती ओवरी कैंसर का प्रमुक लक्षण है पेट का बढ़ना अगर बढ़ती हुए उम्र में पेट बढ़ता है तो आपको ध्यान देना चाहिए और जो इसकी लक्षण होते हैं उसमें आता है अपत का समस्या का लगातार का रहना पेट का जल्दी भर जाना और पेट की निजले वाले हिस्से में थोड़ा थोड़ा दर्द रहना और कभी-कभी पिशाप की फ्रिक्वेंसी भी बढ़ जाती है ये सारे लक्षण नॉन स्पेस्विक होते हैं मतलब ये सारे लक्षण महिलाओं को और किसी प्रब्लम की वज़े से भी हो सकते हैं इसलिए कोई प्रब्लम है या ओवरी की प्रब्लम है इसकी जानकारी होने में बहुत समय लग जाता है इसका कारण जो होता है वो भी ठीक से नहीं पता है इसके काड़ों में आता है बढ़ती उम्र में ये cancer हो सकता है या फिर अगर महलाओं की family history में breast cancer, endometrium cancer, colon cancer अगर इसकी history है तो ये cancer हो सकता है जीन्स के changes की वज़े से breakup 1, breakup 2, endometrium mutation की वज़े से भी ये cancer हो सकता है या ये cancer हार्मोन लेने की वज़े से भी हो सकता है और जिन महलाओं को बच्चे नहीं होते हैं उनको भी ये cancer हो सकता है